नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे प्राचीन काल में Vivah ke parkar. तो मनुस्मृति में विवाह के आठ प्रकार का उल्लेख किया गया है। और विवाह देखिए दोस्तों दो प्रकार का, प्रशंसनीय विवाह और निंदनीय विवाह। प्रशंसनीय विवाह के अंतर्गत क्या क्या आता है? ब्रह्म विवाह, दैव विवाह, आर्ष विवाह और प्रजापत्य विवाह। और इस साइड लिखा है दोस्तों निंदनीय विवाह, इसके अंतर्गत क्या क्या आता है? आसुर विवाह, गंधर्व विवाह, पैशाच विवाह और राक्षस विवाह। तो सबसे पहले हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं? प्रशंसनीय विवाह। और इसके अंतर्गत सबसे पहले हम लोग क्या पढ़ेंगे? ब्रह्म विवाह। तो सबसे पहले आप लोग जानिए ब्रह्म विवाह किसे कहते हैं। तो लड़की के वयस्क हो जाने पर, लड़की के वयस्क हो जाने पर लड़की के पिता के द्वारा, लड़की के वयस्क हो जाने पर लड़की के पिता द्वारा उसके लिए योग्य वर ढूंढ करके विवाह करना ही क्या कहा जाता है? योग्य वर ढूंढ करके ही विवाह करना ब्रह्म विवाह कहलाता है। यानी आज के डेट में दोस्तों हम लोग उसे क्या कहेंगे? arrange marriage कहेंगे। दूसरा देखिएगा दैव विवाह। दैव विवाह किसे कहा जाता है? दैव विवाह किसे कहा जाता है? तो यज्ञ कराने वाले पुरोहित के साथ लड़की का विवाह कर देना ही, यज्ञ कराने वाले पुरोहित के साथ लड़की का विवाह, अपने लड़की का विवाह कर देना ही क्या कहा जाता है? दैव विवाह कहा जाता है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट विवाह है आर्ष विवाह। यहाँ से छोटे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, नोट लगा लेंगे आप यहाँ पे, लिखवा लिखवा भी देंगे हम आपको। तो आर्ष विवाह हम लोग किसे कहते हैं? इसमें क्या होता है? तो लड़के के द्वारा यानी वर पक्ष के द्वारा लड़की के पिता को एक जोड़ी गाय या एक जोड़ी बैल दे करके उसके लड़की से विवाह करना आर्ष विवाह का, आर्ष विवाह कहा जाता है उसे। उसके बाद देखिए अगला प्रजापत्य विवाह। प्रजापत्य विवाह किसे कहा जाता है? यानी लड़के के द्वारा लड़की के पिता से, लड़के के द्वारा लड़की के पिता से उसका हाथ मांग करके विवाह करना ही प्रजापत्य विवाह कहा जाता है, उसे प्रजापत्य विवाह कहा जाता है। आगे देखिएगा इस साइड दिया है निंदनीय विवाह। इसके अंतर्गत हम लोग पढ़ना है सबसे पहले हम लोग आसुर विवाह। तो आसुर विवाह किसे कहा जाता है? तो लड़की को खरीद करके यानी लड़की के पिता को धन दे करके लड़की को खरीद करके विवाह करना आसुर विवाह कहा जाता है उसे। उसके बाद से देखिए गंधर्व विवाह, यानी स्त्री और पुरुष, एक स्त्री और पुरुष जो आपस में प्रेम करते हैं और बिना पेरेंट्स को बताए यानी अपने माता पिता को बिना बताए शादी कर लेते हैं, उसे क्या कहा जाता है? मतलब इस तरह के विवाह को गंधर्व विवाह कहा जाता है। और आज के डेट में इसे हम लोग क्या कहते हैं? love marriage कहते हैं। पैशाच विवाह। पैशाच विवाह, पैशाच विवाह किसे कहा जाता है? तो पैशाच विवाह सोई हुई स्त्री के साथ, सोई सोई हुई स्त्री के साथ जबरदस्ती यानी बलपूर्वक, सोई हुई स्त्री के साथ बलपूर्वक व्यवहार करके यानी विवाह करना ही इसे क्या कहा जाता है? पैशाच विवाह कहा जाता है। उसके बाद से देखिएगा राक्षस विवाह।
इसके बाद से क्या है अगला, राक्षस विवाह, यानी लड़की को बलपूर्वक अपहरण करके, लड़की को बलपूर्वक अपहरण कर करके विवाह करना ही क्या कहा जाता है, उसे राक्षस विवाह कहा जाता है। ठीक है, I hope मैं अपने बातों को समझा पाया आपको। तो चलिए हम आपको नोट करा देते हैं, इसलिए कि लिखना ही मोक्ष है आपके लिए, ये तो सब माया थी, आप भूल जाएंगे, तो थोड़ा थोड़ा दो दो पॉइंट लिखवा देते हैं। ब्रह्म विवाह, ठीक है, आप इसके आगे लिखेंगे लड़की के वयस्क लड़की के वयस्क हो जाने पर लड़की के पिता के द्वारा, लड़की के वयस्क हो जाने पर लड़की के पिता द्वारा उसके लिए योग्य वर ढूंढकर, योग्य वर ढूंढकर ढूंढकर विवाह करना, विवाह करना, ठीक है, इसे हम लोग क्या कहेंगे, ब्रह्म विवाह, इसे ब्रह्म विवाह कहा जाता है। उसके बाद से देखिएगा अगला दैव विवाह। तो यज्ञ कराने वाले पुरोहित के साथ लड़की का विवाह कर देना, यज्ञ कराने वाले पुरोहित के साथ अपने लड़की का विवाह करना, अपने लड़की का विवाह कर देना। आर्ष विवाह काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसमें क्या होता है, तो वर पक्ष के द्वारा, यानी लड़के पक्ष के द्वारा, वर पक्ष के द्वारा लड़की के पिता को, लड़की के पिता को एक या दो जोड़ी, एक या दो जोड़ी क्या दिया जाता है इसमें, गाय या बैल दे करके विवाह करना। उसके बाद से आप नोट करिएगा प्रजापत्य विवाह। प्रजापत्य विवाह लड़के के द्वारा लड़की के पिता, लड़के के द्वारा लड़की के पिता से लड़की का हाथ मांगकर, विवाह करना प्रजापत्य विवाह कहा जाता है और इसमें बिना दहेज का विवाह होता है। कोष्टक में लिख लेते हैं, बिना दहेज का विवाह। बाकी आसुर आसुर विवाह आपको हम बताए ही हैं कि लड़की को खरीद करके विवाह करना। उसके बाद से गंधर्व विवाह आपको हम बता दिए हैं, पैशाच विवाह भी बता दिए हैं कि लड़की को सोई हुई सोई हुई लड़की के साथ बलपूर्वक मतलब जबरदस्ती विवाह करना क्या कहा जाता है, पैशाच विवाह। और राक्षस विवाह भी हम आपको बता दिए हैं, यानी बलपूर्वक लड़की को बलपूर्वक अपहरण करके लड़की लड़की से विवाह करना राक्षस विवाह कहलाता है। ठीक है दोस्तों, और I hope मैं अपने बातों को समझा पाया और आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे। और काफ़ी इंपॉर्टेंट है ब्रह्म विवाह, दैव विवाह, आर्ष विवाह और प्रजापत्य विवाह। आपसे क्वेश्चन ही पूछा जा, पूछा जाता है कि निंदनीय विवाह के अंतर्गत क्या क्या आता है और सॉरी प्रशंसनीय विवाह के अंतर्गत क्या क्या आता है और निंदनीय विवाह के अंतर्गत क्या क्या आता है। और इस पर आप लोग काफ़ी अलर्ट रहेंगे आर्ष विवाह। ठीक है दोस्तों।